25 जून 1932 यही वो दिन था जब भारते क्रिकट टीम इंगलेंड के खिलाप अपना पहला टेस्ट मैच खिलने मैदान पर उतरी थी 88 साल के इस क्रिकट इफिहास में भारत सुनिल गावासकर लाला अमरनास से लेकर सचिन तेंदुल कर और विराट कोहली जैसे कई महान बल्लेवाज विश्व क्रिकट को दे चुका है लेकिन भारत को अपने पहले महान तेज गेदबाज को देखने के लिए 44 सालों का लंबा इंतजार करना पड़ा 1978 में भारते टीम को अपना पहला सुपर इस्टार तेज गेदबाज कपिल देव के रूप में मिला जो कपिल देव की विरासत को समालने के साथ उसे आगे भी ले जा सके भारते क्रिकट टीम में जबे विचार विमर्स चल रहा था उस समय करनाटक का एक लड़का भारते क्रिकट टीम में खिलने का खौप देख रहा था सबा 6 पिट लंबे कत के इसी नौजवान लड़के ने आगे चलकर भारती क्रिकेट में तेज गेदबाजी के उस अभेद दुर्ग की निव रखी जिसकी सबसे मजबूत इट का नाम आज जस्प्रीद बुम रहा है और जिसने खुद को कपिल देव की विरासत का पहला वारि साबित किया हम बात कर रहे हैं महान भारती तेज गेदबाज मैसूर एक्सप्रेस जवागल श्रिनात की नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अनुराग सूरी बंशी और आप देख रहे नारट टीबी की खाश पेशकस दियन संग हीरो जाफ इंडियन क्रिकेट जवागल श्रिनात से बैचलर आफ इंजिनरिंग की डिगरी भी आसल की थी कॉलेज के दिनों में इनका सबसे बड़ा सपना एक इंजिनियर के तोर पर अमेरिका जाने का था लेकिन इनके भागे को कुछ और ही मन्जोर था नियती शायद इस इंजिनियर के हाथों में क्रिकेट की गेद देख पर पड़ी जो समय करनाटक एश्टेट टीम के सेलेक्टर के पत पर कारेरत थे श्रिनात ने अपना फर्श क्लास क्रिकेट डेब्यू करनाटक की तरफ से खेलते हुए हैदराबाद के खिलाप किया और इस मैच की पहली पारी में हैट्रिक लेकर अपने फर्श क्लास क्रिक फर्श क्लास क्रिकेट में इनके शांदार प्रदर्शन को देखते हुएHina चेन पाकिस्तान के खिलाप वंडे श्रीज के लिए किया गया यहां श्रेनात ने अपना पहला वंडे मैच पाकिस्तान के खिलाप शार जहां के मैदान पर 18 अक्टूबर 1991 को खेला शार जहां के मैदान पर श्रेनात को सबसे सफल भारती तेज गेदबाज मना जाता है जहां इन्होंने कुल 49 विकट अपने नाम किये हैं श्रेनात ने अपने टेस्ट करियर का आगाज 29 नौंबर 1991 को ब्रीशबेन के मैदान पर और श्रेलिया के खिलाप किया श्रेनात ने अपने पहले टेस्ट दौरे में ही कुल 10 विकट चटकाए दरशल श्रेनात को अपने करीर के शुरुआती तीन सालों तक किसी भी घरेलू दोरे के लिए टीम में शामिल नहीं किया गया जिसका सबसे बाड़ा कारण था कि उस समय घरेलू पीचों को देखते हुए टीम में एक ही तेज गेदबाज को शामिल किया जाता था और कपिल देव के होते हुए वो किसी भी अनगेदबाज के लिए मात्रेक सपने की तरह ही था 1994 में जब कपिल देव ने अंतराश्विक रिकट से सन्यास लिया उसके बाड़ श्रेनाथ को पहली बार वेस्टेंडीज के खिलाब पहला घरेलू टेस्ट मैच खिलने का मौका मिला इस मैच में इनोंने 5 विकट अपने नाम किये और मैच की दूसरी पारी में 60 रन भी बनाए और इस तरह मैनाबदा मैच का अवार्ड अपने नाम किया जब आगव श्रेनाथ भारत के सबसे सफल गेदबाज होने के साथ सबसे तेज गेदबाज भी रहे हैं 27 जनवरी 1989 को जिंबामबे के खिलाब खेलते हुए इनकी एक गेद कोई स्पीडो मीटर पर 117 किलो मीटर प्रतिगंटे रिकॉर्ड किया गया था वसीम अकरम और अलान डोनाल जैसे गेदबाजों के सामने टेस्ट मैच खेल चुके एलिएस्टर कैमपे बल और ग्रांट फ्लोवर जैसे बल्ले बाजों ने भी जबागर श्रेनाथ को सबसे तेज गेदबाज माना है श्रेनाथ ने साल 1992 में अठारा वंडे मैच खेले थे जिनमे इनों ने 19 की बहतरी नौसत के साथ कुल 34 विकट अपनी नाम किये कपिल देव के रेटायर होने के बाद भारती तेज गेदबाजी की पूरी जिम्मेदारी श्रेनाथ के कंधों पर आ गई थी और इसी काराड इन्हें अपने करियर में कई बार चोटों से भी गुजरना पड़ा 1997 में श्रेनाथ को रोटेटर कप इंजरी के चलते इनके दाएं हाथ की सरजरी भी हुई जिससे इन्हें मार्च 1997 से नौंबर 1997 तक क्रिकेट से दूर रहना पड़ा श्रेनाथ ने अपने इस दौर का जिक्र करते हुए कहा था मुझे उस समय क्रिकेट में वापसी करने की कोई उम्मेद नजर नहीं आ रही थी और इसलिए मैंने उस दौरान अपने कॉलेज जाकर अपने इंजिरिंग डिगरी हासल की ताकि मैं कोई और काम कर सकूँ लेकिन इसी बीश महान गेद बाज डेनिस लेली ने मुझे होसला दिया और क्रिकेट में वापसी करने को कहा और इसके बार लगभंग नौ महीने क्रिकेट से दूर रहने के बावजूद श्रिनात ने पूरी लगन और साहस के साथ मैदान पर वापसी करने की कोशिश में जट गए और इसी साहस के परेडाम सरूप इन्होंने साल उनिस सोठावे को अपने करियर का सबसे बहतरीन साल साबित कर क्रिकेट में धमाकेदार वापसी की श्रिनात ने इस साल बाईश की शानदार आउसस से उनिस वंडे मैचों में कुल 37 विकेट अपने नाम किये अपनी तेज तर्रार गेदों से हर बल्लेबाज के मन में खवब भर देने वाले श्रिनात सुभाव से बहुत ही शानत इंसान थी उन्हें कभी भी मैदान पर किसी खिलाडी के साथ लड़ते जगरते नहीं देखा गया डेनिस लिली और अलान डोनाल जैसे महान गेदबाज श्रिनात को एक आदर्श तेज गेदबाज मानते थे श्रिनात अपने करियर में किसी भी भारते तेज गेदबाज से अधिक चार वर्ल्ड कप का हिसा रहे हैं जिनमें इनकी विकेटों का आकड़ा जहिर खान के बराबर यानी 44 विकेट है श्रिनात एक अच्छे गेदबाज होने के साथ साथ एक पी छिटर बल्ले बाज भी रहे हैं 1996 में हुए टाइटन कप के फाइनिल में इन्होंने अनिल कुम्बले के साथ मिलकर नवे विकेट के लिए 50 रनों की आहम साजेदारी कर भरते टीम को चैंपियन बनाने में मदद की थी श्रिनात को कई बार अजहरों दिन की कप्तानी में दरबेड और अजज़ अडेजा के साथ उपरी क्रम में बल्ले बाजी करने का भी मौका मिला श्रिनात दच्छड अफरीका के खिलाप अपने टेस्ट करियर में सबसे अधिक सफल रहे हैं श्रिनात ने अफरीका के खिलाप 24-24-48 की आउसस से कुल 60 विकेट अपने नाम किये हैं दच्चिर अफ्रीका के खिलाब खिलते वी श्रेनाथ ने एक टेस्ट मैच में 21 रन देकर 6 विकटट ने नाम किये थे इस स्पैल को टेस्ट क्रिकट के एक कुछ बहतरीन गेदबाजी परदर्शनों में गिना जाता है कहा जाता है कि एक गेदबाज के लिए मैदान में विकटट से महत्पूर्ण कुछ नहीं होता है लेकिन श्रेनाथ ने एक बार अपने खाते में आ रही एक विकटट को सिर्फ इसले मना कर दिया था ताकि उनका साथी गेदबाज वो विकटट ले सके दरसल या किससा जुड़ा हुआ है उस मैच से जब अनिल कुम्बले ने पाकिस्तान के सभी दस खिलारियों को आउट कर दिया था उस पारी में एक जगा पाकिस्तान के नो विकट गिर चुके थे और वकार युनिस बल्ले बाजी कर रहे थे वकार युनिस ने श्रेनाथ के एक गेद पर शौट लगाया और गेद सीधे सद्गोपन रमेश की तरफ चली गई लेकिन श्रेनाथ ने सद्गोपन को कैच लेने से मना कर दिया और इस तरह श्रेनाथ के कारड दस विकट लेने का महान रिकॉर्ड अनिल कुम्बले के नाम हो सका जब आगल श्रेनाथ तेज गेदबाजी के मामले में बहुत अच्छे विद्यार्थी भी माने जाते थे ये अपने विफक्ची खिलाडी से भी सीखने का मौका नहीं चोड़ते थे इन्होंने डेनिश लेली से लेकर इमरान खान जैसे गेदबाज से तेज गेदबाजी के कई गोर सीखे हैं और इसी कारण इन स्विंग में महारत हासल कर चुके श्रिनात ने अपने करियर के आखरी कुछ सालों में रिवर स्विंग और आउट स्विंग जैसे तीर भी अपने तरकस में रख लिये थे एक अनभवी तेज गेदबाज की जरूरत थी इसलिए गांगुली के कहने पर श्रिनात ये वर्ल्ड कप खेलने के लिए तयार हो गए 2003 वर्ल कप में इन्होंने कुल 16 वेकट लिए और टीम को फाइनल तक पहुचाने में मदद की लेकिन आउस्टेलिया के खिलाब फाइनल में अपने करियर का अंतिम मैच खेल रहे श्रिनात को वो वेदाई नहीं मिल पाई जिसके वो हगदार थे श्रिनात ने अपने के इंटर्वियू में जल्दी सन्यास लेने का कारण बताते हुए कहा था कि उनके घुटने और कंधे पूरी तरह जबाब दे चुके थे और साथ ही उनके रहते जहीर खान और आशिश नेरा जैसे गेदबाजों को एक साथ एक मैच में खेलने का मौका नहीं मिल पा रहा था इसलिए नए टैलेंट को मौका देने के लिए और अपनी इंजरीज के चलते इस महान गेदबाज ने बहुत जल्दी क्रिकेट को अलविदा कह दिया श्रेनात ने अपने करियर में कुल सरच टेस्ट मैच खेले थे जिनमें इनके नाम कुल 236 विकेट और 1000 रन है टेस्ट क्रिकेट में इनका सबसे बहतरीन गेदबाजी प्रदर्शन 132 रन दे कर 13 विकेट रहा जो इन्होंने पाकिस्तान के खिलाप हासल किया था टेस्ट क्रिकेट में श्रेनात कपिल देव के बाद 200 विकेट लेने वाले दूसरे भारती गेदबाज हैं बात करें इनके वन डे करियर की तो इन्होंने कुल 239 मैच खेले हैं जिनमें इनके नाम कुल 315 विकेट हैं वन डे क्रिकेट में इनका सबसे बहतरीन प्रदर्शन 23 रन दे कर 5 विकेट है जवागल श्रिनात वंडे क्रिकट में सबसे ज़्यादा विकट लेने वाले भारती तेजगेदबाज हैं साथे श्रिनात के नाम क्रिकट वर्ड कप में सबसे ज़्यादा बार नाट आट लोटने का रिकॉर्ड भी दर्ज है इसके लामा श्रिनात ने अपने फर्स क्लास क्रिकेट करियर में 500 से अधिक विकट लिये हैं। श्रिनात रेटार्मेंट के बाद ICC के मैच रेफरी के तौर पर क्रिकेट से जुड़े हुए हैं। इसके अलामा इन्हों ने करनाट का स्टेट क्रिकेट एशोशेशन के सेक्रेटरी पत पर रहते हुए नए क्रिकेटरों को आगे बढ़ाने का काम भी बखो भी नभाया। भारते क्रिकेट में इनके बहतरी न्योगदान को देखते हुए इन्हें भारत सरकार द्वारा उन्निशन पुरसकार से भी सम्मानित किया गया। अब बात करें के निजी जिन्दगी की तो इन्होंने पहली शादी 1999 में जियो सेना से की थी लेकिन को साल बाद इनका तलाक हो गया। जिसके बाद श्रिनात ने दूसरी शादी साल 2008 में पत्रकार माधुई पत्रावली से की नारट टीबिन के उजल भविश और उत्तम स्वास्त की काम ना करता है। तो दोस्तों मिद करतें कि आज का एपिसोड आपको पसंद आया होगा। वीडियो कर अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो प्लीज इसे सब्सक्राइब जरू करें। साथी साथ हमें फॉलो करें फेस्बुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर। तो दोस्तों मिलते हैं कि वीडियो में एक और नए कहानी के साथ तब तक के लिए नमस्कार।